हेलो गाईज वेलकुम बैक टू माई यूटूब चैनल दीपा व्लोग्स तो कैसे आप से भी आई हो पच्छे होंगे मज़े में होंगे स्वास्त होंगे और हम भी यहाँ पर अच्छे हैं तो गाईज मॉर्णिंग का टाइम है और यहाँ पर देखें मैं आगे उच्छत पर कप्ले सुखाने के लिए क्योंकि यहाँ पर आज चार दिन के बाद धूप निकली है चार दिन से लगातार कांटेने उस बारिश ही बारिश हो रही थी बारिश जो है वो एक मिनट के लिए भी नहीं रुकी थी और यहाँ पर देखें च्छत पर लगा हुआ है मिर्ची का हो था और उसमें चोटी-चोटी मिर्ची भी उग चुकी है और यहाँ पर हमारे च्छत से सुबह-सुबह मंदिर के दर्श्वेन भी हो जाते हैं और आज जाके धूप निकली है वो भी कभी धूप आ रही है कभी जा रही है बारिश का मर्सम बनाई हुआ है और फिर इस ब दिमाक खराब करके रखा था चार दिनों से जो बारिश हो रहा था तो हो ही रहा था फिर यहाँ पर मैं नीचे आई तो मैंने अपर अपने लेचाय रखे बनने के लिए और एक तरफ सॉया बीन बाहल करे सबजी बनाने के लिए और बारिश के बज़र से देखिए पूरे दिवाल में जो है वो सीलन आ चुका है इतनी बारिश हुए ब्यानक भगदड़ बारिश हुए पूरा दिवाल में सीलन आ गया है अब लगातार कुछ दिन धूप निकलेगा तो ये सीलन जाके सुखेगा सच में बारिश ने तो सब का ही दिमाग खराब करके रखा था ओफिस जाने वगएरा में भी एकदम दिक्कत होती थी और स्कूल में तो छुटी का मैसेज आ गया था क्योंकि बहुत ज़्यादा ही बारिश हो रही थी और यहापर बॉयल हो चुका है सोयाविन और फिर आलू भी बॉयल हो चुका था तो यहापर सोयाविन फ्राई वगएरा करके मैंने सब्जी बनाया और आज विश्व कर्मा पूजा भी है तो आप सभी को ध्यर्शारी से कामना है और फिर यहापर मैं आ चुकी उना के और आज मैंने वह धोय हैं बाल क्योंकि मुझे बाथरूम क् बहुत सारे कपड़े भी थे धोने के लिए क्योंकि चार दिनों से तो कपड़े वगएरा कुछ नहीं दूल रहे थे बार इसमें सुखानते कहा अगर धो भी देते तो तो इस वज़े से आज ठीर सारे कपड़े दूले फिर और इस वज़े से आज मुझे पहननी पली साड और ये सारी काफे ज़दा अच्छी लगते हैं इसमें गर्मी वगएरा कुछ नहीं लगते हैं कोटन की सारी है तो लगता है नहीं कि हमने सारी वगएरा पहना है तो ज़्यादा है भी भी नहीं है और मुझे ये सारी अच्छी भी लगती है तो फटा फट से मैंने आज वि साथ ही ना लिये थे, कि उन्होंने भी अपने बाइक की पूजा की थी, वो मैं शूट नहीं कर पाई थी, क्योंकि मैं नाश्ता बगारा में लगी थी, और आप पूजा करें का बागए, पता ही नहीं चला, और फिर यहां पर मैं यहां पर पूजा करें दोनों के साइकल की, जएदा एकसाइटेड हो रहे थे, दोनों पूजा करने के लिए, पूजा करने के साइकल के साइकल की पूजा कर रहा है, और साथ में चोटू के गाड़ की भी, और फिर चोटू वेट कर रहा है कि कब मेरा नंबर आए, तो चोटू भी काफी ज़्यादा एकसाइटीड है, उसको भी काफी ज़्यादा मज़ा आता है, तो देखिया अपने छोटे छोटे आतों से, वो भी पूजा कर रहा है, अपनी गाड़ी की, और काफी ज़्यादा खुश भी था वो, अगर उसको यह सिप्ज़ करने के जितना अलस कपड़े धोने में नहीं आता है उससे ज्यादा अलस जो आता है वो कपड़े फोल्ड करने में आता है मनी नहीं करता है कपड़े फोल्ड करने का लेकिन ऐसे फैला के भी नहीं रख सकते है तो फटा फट से कपड़े फोल्ड किये और गाइस आप लोगों से एक कीजे वियूज कीजे और फिर यहाँ पर देखें इन दोनों ने क्या किया तोल या जो है उसको बिच्छा के उस पर खिलोने फैला के खिलोने वाले बने है यह और साथ में अपनी डूड की बॉटल भी रख दी है तो इन लोगों की मस्ती ऐसी दिन पर चलती रहती है घर कभी साफ सुत्रा नहीं लगेगा हमेशा खिलोने इदर से उदर फैली मिलते है और फिर यहाँ पर देखें मैंने एक बैग ओडर किया था तो सुचे आप लोगों करशा सेयर करें काफी अच्छा बैग है स्लिंग बैग है और काफी जादा इसमें वो भी है कंपार्टमेंट तो और काफी सुन्दर भी हम इसको ऐसे भी कैरी कर सकते हैं और इसकी एक और लॉंग स्लिप भी है तो उसे भी हम कैरी कर सकते हैं तो चले गाइस वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करते हैं वीडियो को यह परेंड करते हैं और आपको कैसा लगा बैग कमेंट करके जरूर बत आएगा कमेंट करके और वीडियो कैसी लगी वोगी